पन्वेल महनेगर पालिका के अंतरगर्द आज 156 नए कोरोना पॉसिटिम मरीजों के साथ कोरोना संक्रमेट मरीजों का कुलाकड़ा बढ़कर 7873 तक पहुँच चुका है वही आंक्टिव केसों के सांक्या 1497 तक पहुँच चुकी है पन्वेल हाइलाइट्स बता दे कि न्यूपन्वेल के साथ अब कामोठे और कलमबोली में भी कोरोना संक्रमन का ग्राफ बड़ी तेजी से बढ़ता जा रहा है आज 393 एक्टिव केसों के साथ कलम बोली और न्यूपन वेल में कोरोना संक्रमन के एक्टिव केसों का ग्राफ सबसे अधिक दर्ज किया गया पनवेल महानगर पालिका के अंतरगरत आक्टिव केसों के संक्रमन के बढ़ोतरी देखने को मिली और ये आक्रा तकरीबन 1500 की करी पहुच गया है आज राहत भरी खबर ये रही कि आज 121 लोग कोरोना मुक्त हों के डिस्चारज कर दिये गए और इसी के साथ कोरोना मुक्त व्यक्तिव की संक्या में हुआ इज़ाफा और आक्रा पहुचा 6194 बतादे कि डिस्चारज में लोगों में शामिल है पन्वेल से 12, न्यू पन्वेल से 30, कलमबोली से 15, कामोठे से 35, खरगड से 16 और तलोजा से 13 तो चलिए ग्राफिक के मादिम से समझाने की कोशिश करते हैं कि पन्वेल महनगर पालिका के अंतरगत आज कहां कहां पाए गए कोरोना पोजिटिव मरीजों की संख्या दर्स की गई, कोरोना संक्रमण से मृत्यों का आक्रा रहा 1, रिकवर्ड केसु की संख्या रही 15 कामोठे से आज 43 कोरोना पोजिटिव मरीजों की संख्या दर्स की गई, कोरोना संक्रमण से मृत्यों का आक्रा रहा 3, रिकवर्ड केसु की संख्या रही 35 खार घर में आज 39 कोरुना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्स की गई कोरुना संक्रमण से मृत्यू का आकड़ा रहा शुन्य रिकवर्ड केसों की संख्या रही 16 न्यूपन वेल में आज 25 कोरुना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्स की गई कोरुना संक्रमण से मृत्यू का आक्रा रहा एक रिकवर्ट केसों की संक्या रही 30 पनवेल से आज 14 कोरुना पोजिटिव मरीज पाए गए कोरुना संक्रमण से मृत्यू का आक्रा रहा शुन्य रिकवर्ट केसों की संक्या रही 12 और इसी के साथ अगर देखा जाये तो पनवेल महानगर पालिका के अंतरगत अब तक कुल 7873 कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्स की गई है तो चलिए ग्राफिक के मादम से अब ये समझाने की कोशिश करते हैं कि पनवेल महानगर पालिका के अंतरगत विभिन शहरों में कोरोना संक्रमर और आक्टिव केसो का क्या रहा ग्राफ बता दे की कलम बोली में अब तक 1479 कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्स की गई है आक्टिव केसो की संख्या है 393 कामोठे में 1661 कोरोना पॉसिटिव मरीज पाए जा चुके हैं एक्टिव केसों के संक्या है 329 खारखर में 1507 कोरोना पॉसिटिव मरीज पाए जा चुके हैं एक्टिव केसों के संक्या है 292 न्यूपन्वेल में 1373 कोरोना पॉसिटिव मरीज पाए जा चुके हैं एक्टिव केसों की संख्या है 393, पन्वेल में 1398 कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्स की गई है, एक्टिव केसों की संख्या है 31 और तलोजा में 465 कोरोना पॉजिटिव मरीज पाय जा चुके हैं, एक्टिव केसों की संख्या है 69 तो चलिए ग्राफिक के मादम से अब ये समझाने की कोशिश करते हैं कि पनवेल महानगर पालिका के अंतगा द्वेभिन शेहरों में कोरोना संक्रमन से मृत्यू का क्या रहा ग्राफ रिकवर्ड केसों की क्या रही संख्या बता दे की कलम बोली में अब तक 33 लोगों की कोरोना संक्रमन से मृत हो चुकी है रिकवर्ड केसों की संख्या है एक हजार दोसो अटासी खारगन में अब तक 17 लोगों की कोरुना संक्रमट से मौत हो चुकी है रिकवर्ट केसो की संक्या है 1198 न्यू पनवेल में अब तक 36 लोगों की कोरुना संक्रमट से मौत हो चुकी है रिकवर्ट केसो की संक्या है 944 पन्वेल में अब तक 41 लोगों की कोरुना संख्रमर्ण से मौत होचुकी है, रिकवर्ट केशों के संक्या है 1326 और तलोजा में अब तक 11 लोगों की कोरुना संक्या है 395 दुखत घटना बता दे कि आज पांच व्यक्तियों की मौत के साथ पन्वेल महानकर पालिका के अंतरगत कोरूना संक्रमन से मृत्तियों का कुल आकड़ा 182 तक पोहच चुका है सोलकेम सोसाइटी प्लॉट नंबर 22 सेक्टर 25 रूम नंबर 705 की रहिवासी कोरूना पॉजिटिव व्यक्ति की मौत कामोठे सेक्टर 6 माउली अपार्टमेंट A 102 की रहिवासी कोरूना पॉजिटिव व्यक्ति की मौत कलमबोली सेक्टर A की प्लॉट नंबर 20 न्यू घरकुल स सुसाइटी के रहिवासी कोरूना पॉजिटिव व्यक्ति की मौत चले डालते हैं अब आकड़ों पर रजल कुल कोवेट 19 टेस्ट जान संक्या 25,806 कोरूना की कुल मरीज 7,873 कोरूना की आक्टिव केस 1497 कोरूना रिपोर्ट प्रोलम बे 2 कोरूना पॉजिटिव से नेगेट प्रोट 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 वाप